असलामुलेकुम इंट्राजुटराइन डिवाइस इन शॉर्ड आईउडी एक फ्लेक्सिबल टी शेप प्लास्टिक डिवाइस होती है जो प्रेगनेंसी को रोकने के लिए फीमेल की यूटरेस में इंजर्ट कर दी जाती है इंट्राजुटराइन डिवाइस की दो टाइप्स होती है नमबर वन कापर कोटेड आईउडी नमबर टू हर्मोनल आईउडी आईउडी प्रेगनेंसी को रोकने में 99% एफेक्टिव होती है और इसके जरीए प्रेगनेंसी को तकरीबन 3 से 10 साल तक रोका जा सकता है इसलिए इस डिवाइस को बिर्थ कंट्रॉल के लिए बहुत एफेक्टिव माना जाता है आईउडी को एक लंबी सी ट्यूब के जरीए यूटरस में इन्जर्ट कर दिया जाता है इस डिवाइस के एंड़ पर एक स्ट्रैन यानि धागा बांदा होता है यह स्ट्रैन आईउडी के रिमूवल के वाक्त काम आता है यानि इस ट्रेंट से पकड़गार IUD को खेंच कर यूटरस से बाहर निकाला जा सकता है कापर कोटेड आई यूटरस में माइनर इंफलमेशन कास करता है जिसकी वज़़ से स्पाम्स यूटरस में इंटर होने के बाद इंफलमेशन के नितीजे में मार दिये जाते है और इसके अलावा कापर कोटेड आई यूटी एंब्रियो इंप्लांटेशन में भी रुकावट डालता है कापर कोटेड आई यूटी बर्थ कंट्रोल में 5 से 10 साल तक एफेक्टिव होता है इसके बाद इसको यूट्रेस से निकाल दिया जाता है जबके हर्मोनल आई यूटी यूट्रेस में इंजर्ट होने के बाद प्रोजेस्टिन हर्मोन रिलीज करता है और ये हर्मोन सर्वेक्स में मुझूद म्यूकस को थिक बनाता है जिस से फिर स्परम यूटरेस में ट्रेवल नहीं कर पाता इसके लावा प्रोजेस्टिन हर्मोन यूटरेस की लाइनिंग में एंडोमीट्रियम को भी पतला कर देता है जिसकी वज़ा से एग रिलीज होने के बावजूद यूटरेस में इंप्लांट नहीं हो पाता हर्मोनल आईउडी बर्थ कंट्रोल में तकरीवन तीन साल तक एफेक्टिव होता है इसके बाद इसे यूजरेस से निकाल दिया जाता है आईउडी की सबसे खास बाद ये होती है कि इसे किसी भी वक्त रिमूव करवा के फीमेल दुबारा से फर्टिलिटी गैन कर सकती है शुक्रिया अल्लाहफेज